हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। Welcome to my channel PharmaExam। दोस्तों आज के वीडियो में हम आ, कुछ और डिस, क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। पिछले दो वीडियो में हमने ESIC के 2019 वाला क्वेश्चन डिस्कस किए थे। आप सभी को पता है ESIC के एग्ज़ाम्स आ रही है, फार्मासिस्ट की वैकेंसी निकली हुई है, एग्ज़ाम्स भी आ रही है, तो उसी के लिए हम लोग प्रीवियस ईयर्स की क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। अगर आप ESIC की एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो और कोई भी फार्मासिस्ट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए आज की कुछ और क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन देखने से हमें आइडिया लगता है किस तरह की क्वेश्चंस आती है ना, इसलिए हम लोग ये क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। तो देखिए थर्टी वन नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है? Thirty one number question, a pharmacy profession should be, pharmacy profession should be क्या होना चाहिए? Incapable of lateral thinking, not approachable, unavailable और ऑब्जर्वेंट। तो a pharmacy professional should be, pharmacy professional should be क्या होना चाहिए? ऑब्जर्वेंट होना चाहिए, तेज़ नज़रिया होना चाहिए, है ना, तेज़ नज़रिया होना चाहिए। A pharmacy professional should be observant, observant. Next question देखते हैं। Endo, endothelium is the squamous epithelium associated with, endothelium is the squamous epithelium associated with किससे एसोसिएटेड होती है? ये आपका हार्ट से, कलेक्टिंग डक्ट से, लिम्फ वेसल या फिर स्मॉल इंटेस्टाइन, किससे एसोसिएटेड होती है? ये लिम्फ वेसल से एसोसिएटेड होती है, लिम्फ वेसल से एसोसिएटेड होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कैप्टोप्रिल इज एन, कैप्टोप्रिल क्या है सभी को पता है, कैप्टोप्रिल एसीई इनहिबिटर से। कैप्टोप्रिल क्या है? एसीई इनहिबिटर है। कैप्टोप्रिल एना एनाप्रिल क्या है? एसीई इनहिबिटर होती है। माओ इनहिबिटर अगर पूछेगा तो क्या बताए, क्या बताएंगे? माओ इनहिबिटर फेनाल्जिन होती है, आइसोकार्बोक्साइड होती है, सेलिजिलिन होती है। क्या क्या होती है? फेनाल्जिन, आइसोकार्बोक्साजिड, सेलाजिलिन, ये सब माओ इनहिबिटर में आती है। फिर H M G coenzyme reductase inhibitor किससे आती, क्या क्या होती है? ये स्टेटिन्स होती है। स्टेटिन्स जैसे कि एट्रोवेस्टिन, रोसोवेस्ट्रिन, पैरावेस्टिन, फ्लोबोवेस्टिन, ये स्टेटिन सब क्या होती है? H M G coenzyme और कोए रिडक्टेज इनहिबिटर होती है।
फिर आपका अल्फा, अल्फा ग्लूकोसाइड इनहिबिटर कौन सी होती है? Alpha glucoside, alpha glucoside inhibitors आपका एक्रोबोज एंड बोगिलोबोज, ये क्या होती है? Alpha glucoside inhibitor, acarbose, acarbose. फिर आपकी ये क्या किसमें यूज़ किया जाता है? अल्फा, अल्फा ग्लूकोसाइड इनहिबिटर को हम किसमें यूज़ करते हैं? Anti hyperglycemic as a anti hyperglycemic agent use किया जाता है, as a anti hyperglycemic agent use किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Which of the following is an Ayurvedic preparation containing self generated alcohol? कौन सी आयुर्वेदिक प्रिपरेशन है जो अपने आप अल्कोहल जनरेट करती है? ये होती है आसावा। आसावा अपने आप क्या करती है? सेल्फ जनरेटिंग अल्कोहल, अल्कोहल अपने आप प्रोड्यूस करती है। आसाबा, आसाबा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। M R N A is synthesis in the nucleus as, M N R, M R N A किससे सिंथेसाइज होती है? ये H N R N A से सिंथेसिस, सिंथेसाइज होती है, H N R N A से सिंथेसाइज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is macrolide antibiotics? इनमें से कौन सी है macrolide antibiotics? Erythromycin, streptomycin, neomycin and kanamycin. Answer है एरिथ्रोमाइसिन। एरिथ्रोमाइसिन क्या है? मैक्रोलाइड्स है। एरिथ्रोमाइसिन और मैक्रोलाइड का एग्जाम्पल बताइए। एजिथ्रोमाइसिन होती है, क्लेरिथ्रोमाइसिन होती है, क्लेरिथ्रोमाइसिन होती है, है ना। एजिथ्रोमाइसिन, क्लेरिथ्रोमाइसिन, एरिथ्रोमाइसिन ये सब क्या है? मैक्रोलाइड्स में आती है। स्ट्रेप्टोमाइसिन, नियोमाइसिन एंड कानामाइसिन ये क्या है? एमाइनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक है, है ना। एमाइनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक है। एंटीबायोटिक से देखिए आपको क्वेश्चन मिल रहा है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एंटीबायोटिक से क्वेश्चन पूछता है। दोस्तों अगर आपने और दो वीडियो नहीं देखा तो जाके आप लोग उस वीडियो को भी देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला है? The intake of minimum four to drug at the same time on a regular therapeutic basis is called. क्या बोलेंगे? अगर minimum intake of minimum four to ten drug at the same time of regular therapeutic basis is called, उसको हम क्या कहेंगे? पॉलीफार्मेसी कहते हैं। उसको हम क्या कहते हैं? पॉलीफार्मेसी कहते हैं। और ड्रग एब्यूज़ किसको कहेंगे? Drug abuse, ड्रग एब्यूज़ हम किसको कहेंगे? ड्रग एब्यूज़ हमको को रेगुलरली मेडिसिन्स ले रहा है, रेगुलरली डोजेस ले रहा है, लेकिन एक्सेसिव अमाउंट में। एक्सेसिव अमाउंट है जैसे कि साइकोट्रोपिक ड्रग, ये सब अगर आप ज़्यादा ले रहे हो तो उसको हम क्या कहेंगे? ड्रग एब्यूज़ कहेंगे। और ड्रग ओवर ओवरडोज हम क्या किसको कहेंगे? ओवरडोज किसको कहेंगे? जो रिकमेंडेड अमाउंट है उससे अगर ज़्यादा हम लेंगे ड्रग तो उसको हम क्या कहेंगे? ड्रग ओवरडोज। रिकमेंडेड अमाउंट से अगर हम ज़्यादा लेते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? Drug overdose. Drug over use भी ऐसे ही है एब्यूज़ की तरह, जो अगर एक्सेसिव अमाउंट से आप ड्रग ले रहे हो, आपका लत लग गई हो इस तरह की, इसको टर्म को हम क्या कहेंगे? ड्रग ओवर यूज़ कहेंगे, ज़्यादा कर रहे हो। और पॉलीफार्मेसी क्या है? The intake of minimum of four to ten drug at the same time on a regular therapeutic doses, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Pilocarpine is an alkaloid containing. Pilocarpine में कौन सी आ, क्या रहती है? पिलोकार्पिन में pyrazole, imidazole, oxazole and pyrrole. तो पिलोकार्पिन में आपका क्या रहती है? इमिडाजोल ग्रुप रहती है, इमिडाजोल ग्रुप रहती है। Pilocarpine is an alkaloid containing imidazole. Pilocarpine alkaloid में कौन सी स्ट्रक्चर रहती है? तो इमिडाजोल ग्रुप रहती है, इमिडाजोल ग्रुप रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Structure evaluation of a patient's medication for improving health outcome is termed as. Structure evaluation of patient's medication for improving health outcome is termed as, उसको हम क्या कहेंगे? मेडिकेशन रिव्यू कहेंगे, मेडिकेशन रिव्यू कहेंगे। क्या कहेंगे? मेडिकेशन रिव्यू कहेंगे। मेडिकेशन एरर अगर पूछेगा तो क्या बोलेंगे? मेडिकेशन एरर में क्या आती है? Prescribing, omissions, wrong time, unauthorised drug, improper dose, वो सब में क्या आती है? मेडिकेशन एरर। अगर कुछ गलत प्रेस्क्राइब कर दिया, फिर आपका टाइमिंग रंग दे दिया, फिर अनऑथराइज्ड ड्रग लिख दिया, या फिर डोजेस वगैरह सही नहीं है, उसको हम क्या कहेंगे? मेडिकेशन एरर कहेंगे। और several structure sorry structure evaluation of a patient's medication for improving health outcome, इसको हम क्या कहेंगे? मेडिकेशन रिव्यू कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, फार्माकोविजिलेंस तो आपको पता है, हॉस्पिटल फार्मूलरी भी पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the nutrient oxidant present in berries. Oxidant बेरीज में किस तरह की एंटीऑक्सीडेंट प्रेजेंट होती है? The nutrient antioxidant present in berries. Berries में किस तरह की होती है? इलेजिक एसिड होती है, इलेजिक एसिड होती है। बेरीज में किस तरह की एंटीऑक्सीडेंट होती है? इलेजिक एसिड होती है। अगर आपको पूछे कि अल्फा लिपोलिक एसिड किस में पाया जाता है, अल्फा लिपो, लिपोलिक एसिड आपका रेड मीट में, रेड मीट में, फिर कैरेट्स में, फिर बीट्स में, स्पिनच में, ब्रोकली में क्या पाया जाता है? अल्फा लिपोइक एसिड पाया जाता है। और एस्पार्टिक एसिड किस में पाया जाता है? एस्पार्टिक एसिड आपका एवोकाडो, एस्पार, एस्पारगस, मोलास, ये सब में एस्पार्टिक एसिड पाया जाता है। एवोकाडो में क्या पाया जाता है? Aspartic acid. और बेरीज में क्या है? इलाजिक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन देख ले हैं। Which of the following is a quinolone containing urinary tract, uh, urinary tract anti-infective agent बोला है। Urinary tract anti-infective agent quinolone, nalox, nalidixic acid, nalidixic acid, nalidixic acid, sino, cinoxacin, enoxacin या फिर सिप्रोफ्लॉक्सासिन। तो यूरिनरी क्विनोलोन है containing urinary tract anti infective agent. Anti infective agent कौन सी है? ये है सिप्रोफ्लॉक्सासिन। सिप्रोफ्लॉक्सासिन ये तीनों है क्विनोल, क्विनोल डेरिवेटिव। नेलोक्सो, नेलो, नेलोक्सोडिक एसिड क्या है? अगर हम नेलोक्सिडिक एसिड के बारे में देखें तो ये नैरो स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है, ये यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में दिया जाता है। क्या है? क्विनो, क्विनोलोन डेरिवेटिव है, क्विनोलोन डेरिवेटिव है। सिनॉक्सिन क्या है? सिनॉक्सिन के बारे में देखेंगे तो सिनॉक्सिन क्या है? ये सिंथेटिक एंटीमाइक्रोबियल है, सिंथेटिक एंटीमाइक्रोबियल है, क्विनोलोन क्लास की है, क्विनोलोन डेरिवेटिव होती है। और एनॉक्सिन क्या है? एनॉक्सिन ये फ्लोरोक्विन होती है, फ्लोरोक्विन होती है एंटीबैक्टीरियल एजेंट, ये फ्लोरोक्विन है, एंटीबैक्टीरियल एजेंट है। और सिप्रोफ्लॉक्सासिन क्या है? Containing urinary tract anti infective agent. अगर और पूछेगा quinolone containing urinary tract anti infective agent अगर और पूछेगा तो क्या बताएँगे? सिप्रोफ्लॉक्सासिन है, नॉरफ्लॉक्सासिन है, नॉरफ्लॉक्सासिन है, क्विनोलोन्स है, ऑक्सो, ओफ्लॉक्सासिन है, ओफ्लॉक्सासिन, एनरोफ्लॉक्सासिन, ये सब क्या होती है? Anti infective agent, urinary tract anti infective agents होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
Which of the following serve as one of the laboratories for producing oral polio vaccine? Oral polio vaccine, vaccine कौन सी लेबोरेटरी बनाती है? Central research institute Kasauli, central Indian pharmacopoeia laboratory Ghaziabad, department of biochemical engineering I I T New Delhi, या फिर Pasteur institute of India Coonoor. तो पोलियो वैक्सीन कौन बनाता है? Pasteur institute of India Coonoor. Pasteur institute क्या बनाता है? पोलियो वैक्सीन बनाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। The condition of weight loss and muscle atrophy in the severe chronic illness is called. इसको हम क्या कहेंगे? Condition of weight loss and muscle atrophy in severe chronic illness. Severe chronic illness is called cachexia. Cachexia बोलेंगे। पायरेक्सिया क्या है? ये बॉडी टेम्परेचर राइज हो जाती है जिसे को हम फीवर कहते हैं। और पोरफुरिया क्या है? पोरफायरिया। पोरफायरिया क्या होती है? पोरफायरिया आपका it is a group of disorders caused by an over accumulation of porphyrin. Porphyrin की वजह से होती है पोरफायरिन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Non competitive enzyme inhibitor is. Non competitive enzyme inhibitor कौन सी है? नॉन कॉम्पिटिटिव एंजाइम इनहिबिटर कौन सी है? Allopurinol, carbidopa, physostigmine and acetazolamide कौन सी है? तो नॉन कॉम्पिटिटिव एंजाइम इनहिबिटर्स है एसिटाजोलामाइड। एसिटाजोलामाइड क्या है? नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर है। एलोप्यूरिनॉल क्या है? ये competitive inhibitors of xanthine oxide. ये competitive inhibitor of xanthine oxide, xanthine oxide के कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर्स है। Competitive and non, non competitive, non competitive में क्या आती है? एसिटाजोलामाइड आती है। और कार्बिडोपा क्या है? कार्बिडोपा হলো डीकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर। ये decarboxylase inhibitor, competitive inhibitor of decarboxylase inhibitor. Carbidopa को हम किस में देते हैं? पार्किंसंस डिजीज में देते हैं, पार्किंसंस डिजीज में देते हैं। और फाइकोस्टिगमिन, फाइकोस्टिगमिन क्या है? एसिटाइल कोलिनेस्टरेज इनहिबिटर होती है, पता है एसिटाइल कोलिनेस्टरेज इनहिबिटर्स होती है। ये ग्लूकोमा में दिया जाता है ना, ग्लोपा, ग्लूकोमा में दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
The price that equates market supply and market demand is called. इसको हम क्या कहेंगे? The price that equates market supply and market demand is called market clearing price. Market clearing price, clearing price, price क्या कहेंगे इसको? The price that equates market supply and market demand is called market clearing price. Next question देख लेते हैं। मेयर कंटेन्स, मेयर क्या है? ये गाम है, सभी को पता है। मेयर्स क्या है? ये गाम है, गाम रेजिन है। मेयर्स क्या है? ये गाम रेजिन है। ये किससे एक्सट्रैक्ट किया जाता है? ये कोमीफेरा से एक्सट्रैक्ट किया जाता है, कोमीफेरा प्लांट से एक्सट्रैक्ट किया जाता है, कोमीफोरा प्लांट से एक्सट्रैक्ट किया जाता है। किस में यूज किया जाता है? मेयर गाम, गाम रेजिन। और इसमें क्या है? ओन्स में, इन्फ्लेमेशन ऑफ जॉइंट, ये सब में मेयर्स को दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। The committee formed in hospital setting that is responsible for overall pharmaceutical care is termed by WHO as. Committee formed in hospital setting that is responsible for overall pharmaceutical care is termed by WHO. क्या टर्म दिया था? DTC, DTC term दिया था, है ना। Drug and therapeutic committee, drug and therapeutic committee, DTC term दिया था। क्या दिया था? DTC, drug and therapeutic committee. Next question देख लेते हैं। The active metabolite of imipramine is. Imipramine का एक्टिव मेटाबोलाइट कौन सी है? इमिप्रामिन का एक्टिव मेटाबोलाइट क्या है? डेस्पिरामाइन है, डेस्पिरामाइन है। Active metabolite of imipramine is desipramine. और ये नॉर्ट्रिप्टिलिन की मेटाबोलाइट क्या होती है? एमिट्रिप्टिलिन होती है। नॉर्ट्रिप्टिलिन की मेटाबोलाइट क्या होती है? ये एमिट्रिप्टिलिन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। The protein DNA complex is higher organism is called. The protein DNA complex in higher organism is called, इसको क्या कहते हैं? क्रोमेटिन कहते हैं, क्रोमेटिन कहते हैं। The protein DNA complex is higher organism is called, higher organism में इसको क्या कहते हैं? क्रोमेटिन कहते हैं। Option 2। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
Who among the following is referred to as the father of Indian pharmacy? Father of Indian pharmacy किसको कहते हैं? Father, father of Indian pharmacy M L Shroff को कहते हैं। महादेव लाल श्रॉफ, एम एल श्रॉफ को क्या कहते हैं? Indian pharmacy, father of Indian pharmacy. दोस्तों ये है आज की लास्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग और क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। अगर आप ESIC के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग हमारे साथ में रहिए। ESIC को क्रैक करना है, अच्छे है रहिए और अच्छे से एग्ज़ाम की तैयारी कीजिए। ESIC exam को क्रैक करना है। आज के लिए दोस्तों इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.